के के सिंगला जी, न्यायाधीश। महाराज जी, मैं, मेरी पत्नी और मेरी बेटी बहुत बड़े दुख में हैं। हमारा 20 साल 3 महीने का बेटा 20 दिन पहले अचानक हमें छोड़कर चला गया। रात को 10 बजे वो हमारे वो अपने दोस्तों के साथ अपने भविष्य की प्लान कर रहा था। 11 बजे उसने खुद को अपनी जान जान ले ली।
बहुत बहुत ये दुखद बात है, मतलब है ही दुखद बात की, मतलब अब हम वैसे इस विषय, हाँ वो नहीं, आप तो कह रहे हैं दुखद, आप तो पास रहे हैं, आप तो उसके पिता हैं, हम तो केवल सुनकर कह रहे हैं कि बहुत दुखद बात है कि कोई नौ किशोर बच्चा, नौजवान बच्चा अपने शरीर की हानि कर दे, तो हमारे राष्ट्र के किसी एक कोने के एक हिस्से की हानि तो हुई ना, वो कुछ न कुछ बनकर हमारे राष्ट्र सेवा में लगता।
अचानक ऐसा कैसे हो गया? इसके बाद बाहर निकलने के लिए कह रहे।
वैसे ये अज्ञानता पता नहीं कैसे दूर होगी। हम प्रयासरत अकेले होने से क्या होगा, भगवान कृपा करें। ये जो नौजवान बच्चे इतनी जल्दी क्यों निर्णय ले लेते हैं अपने शरीर की हानि का? कुछ ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ाई में फेल हो गए तो ऐसे कर, मतलब आपकी केवल बात लेके नहीं कह रहे, पूरे हम भारत की बात करें कि आजकल पता नहीं क्या हो रहा है कि कई ऐसे माता पिता मिले जिनके बच्चे बेमतलब अपने शरीर को शांत कर देते हैं। कहीं कोई फेल हो गए, या कहीं मोबाइल में गेम में पैसे हार गए, या कोई ब्लैकमेल कर दिया, या कोई ऐसी घटनात्मक हृदय हृदय के दुख वाले, दो मिनट में उनको यही लगता है शरीर छोड़ देना कोई सुख की बात है क्या। भूत योनि मिलती, प्रेत योनि मिलती शरीर छोड़ने वाले को, और बहुत वर्षों तक बहुत कष्ट में भटकना पड़ता है। तो दुखद। और इस संसार का एक नाम है मृत्यु लोक। यहाँ जो जितनी अवधि के लिए आया है उतने समय तक रहेगा। तो मुझे लगता है कि थोड़ा धैर्यवान बनकर, वैसे बहुत कठिन है धैर्य प्रवचन कर लेना अलग बात है, लेकिन जब अपना कोई परिजन से बिछोह होता है तो वो दिमाग काम नहीं करता, वो बार बार दिमाग उसमें जाता है, पर उस इससे आपके भी शरीर की हानि होगी। आपका बार बार निगेटिव चिंतन शोकमय होगा तो शरीर के अंगों पर फर्क पड़ता है। हमें लगता है कि भगवान का विधान मान करके राजी होइए, फिर जो ही जो ही प्यारो करे, नाम जप करो और भगवान से प्रार्थना करो कि आपको सामर्थ्य दें।
के लिए क्या करें?
और हम भी प्रार्थना प्रभु से करते हैं कि आपकी बुद्धि शुद्ध हो, आप भगवान में ही लगे, क्योंकि यहाँ आप भी जाएंगे, आप भी जाएंगे, आप भी जाएंगे।
नहीं, उसकी मुक्ति कैसे हो?
है उस बच्चे की?
मुक्ति कैसे हो? हाँ जी।
हाँ, उसके लिए तो प्रार्थना भगवान से करके एक श्रीमद् भागवत का पाठ करा दीजिए। ये जो संस्कृत से पाठ हो, वो वो जो भागवत सात दिन कराई जाती है ना, हम वैसे नहीं कह रहे, अपने घर में बुला के वो बालक की छवि रख करके और उसको श्रोता बना करके और सात दिन संस्कृत से जो ईमानदारी से पूरा पाठ कर सके, और उसको उचित दक्षिणा दे दो जो मांगे, तो वो भागवत का संकल्प उस बच्चे के लिए कर दो, उसका परम मंगल हो जाएगा, पक्का मंगल हो जाएगा।
हो जाएगा जी। गुरु जी हमें कोई वचन दीजिए जिससे हम अपनी जिंदगी ना थोड़े से वचन कर दीजिए, पर हमें दे दीजिए कोई मार्गदर्शन दे दीजिए।
गुरुवर हमें मार्गदर्शन दो। ऐसा कोई वचन हमें दो, हमें मार्गदर्शन दो जो हम हमें
हाँ, हम वो वचन की बात करें, पहली बात तो ये समझो इसका नाम मृत्यु लोक है। यहाँ सबको जाना है, सब अपने अपने कर्म के अनुसार जीव आए हैं और अपने राइट टाइम पर जाएंगे। देखो, भगवान के भांजे हैं अभिमन्यु जी, भगवान के भांजे ना, सुभद्रा जी के पुत्र हैं, और नौ किशोर अवस्था थी, और जब रणभूमि में पधारे तो अर्जुन जी जब विलाप कर रहे थे तो स्वयं भगवान ने कि मेरा भी तो भांजा है, जितनी अवधि है उतनी ही अवधि के लिए आता है। अवधि माने सीमा, अगर वो आठ वर्ष के लिए है, पंद्रह वर्ष के लिए, बीस, उतने वर्ष के लिए आएगा। और वो जीव अपने कर्म का भोग भोग करके चला। ये जरूर शोक की बात है कि गलत ढंग से गया, अच्छे ढंग से अपनी अवधि पूरी करके जाए तो ज्यादा प्रशंसनीय होता है यहाँ से। पर पता नहीं क्यों ऐसा, क्या मानसिकता थी उसकी।
कोई मानसिकता नहीं थी।
बहुत खुश था, बहुत चुलबुला बच्चा था।
दस बजे तक तो गुरुजी उसने बात की, अपने दोस्तों से बाली का प्रोग्राम बना रहा है, हमारे मेरे साथ बात की, मैंने कॉन्फ्रेंस पे गया हुआ था मैं।
अगले दिन जी
क्या होता है हमें
दस ग्यारह ग्यारह के बीच में कुछ हुआ है।
मेरे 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 ससुर का वो श्राद्ध था जी अगले दिन।
नहीं, हमें लगता है, हमें ऐसा लगता है कि जैसे ये नौ अवस्था कोमल अवस्था होती है, जैसे कोई बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाली बात हो, वो आपको पता ना हो और उसको धोखा समझ में आ जाए, तो ऐसे छोट मतलब छोटे हृदय विचार वाले बच्चे ऐसे कर सकते हैं।
बहुत सेवा करी,
वैसे वैसे दो ही तीन पॉइंट होते हैं जिनमें बच्चे अपने को या व्यसन करने वाला, या ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, या कोई जो आपकी समझ में नहीं आ रहा हो फिर उसे कोई ब्लैकमेल कर रहा है किसी तरह का, और उनको डर है कि मम्मी पापा को पता चल जाएगा, तो वो छुपाते छुपाते निर्णय में पहुंच जाते हैं कि अब कोई जान ना पावे, हम अपने को समाप्त कर लें। ऐसा वैसे हमें लगता है आप तो बहुत सुलझे हुए हैं, हर माता पिता को अपने बच्चे से फ्रेंड जैसा व्यवहार करना चाहिए।
फ्रेंड ही थे जी हम।
अब जो भी हो, अब उसके कल्याण के लिए श्रीमद् भागवत का पाठ करा दीजिए, माता पिता हो और नाम जप की और प्रसन्न रहे। और कोई संतान है?
बेटी है।
हाँ, तो आप इसको भगवान की कृपा से इसकी उन्नति के लिए विचार कीजिए और अपने प्यार को उससे हटाइए, क्योंकि अब वो आपको शोक ही देगा, अब उससे कोई लाभ नहीं मिल पा, पर आप प्रसन्न रहिएगा। ये हम बिल्कुल अपने घर जैसी बात कर रहे हैं।
क्या जपे हम, क्या जपे,
आप नाम नाम जप करो ना, इस समय नाम ही भगवान का आपको बल देगा। जो नाम आपको प्रिय लगे, राम कृष्ण हरि राधा, जो नाम प्रिय लगे नाम जप करो। नाम जप से ही आपको बल मिलेगा और भगवान देंगे बल। जब भगवान की शरण में आप आए हो तो वही बल देंगे, आप निश्चिंत रहिए। देखो, ये दुख सुख का थपेड़ा पूरे संसार को भोगना पड़ता है। ऐसा नहीं कि आपके साथ केवल हुआ हो तो हम सब भगवान की तरफ से थोड़ा खिलाफत करें कि ठाकुर जी आप इन्हीं के साथ ऐसा क्यों किए। अब हमें तो सबसे बड़ा सुख हो रहा है कि हमारे नौजवान बच्चे गलत निर्णय ले रहे हैं, गलत निर्णय ले रहे हैं, और इसमें हमें दो तीन पॉइंट ही, या तो वो कहीं ब्लैकमेल किए जा रहे हैं, या उनके हृदय पर चोट पड़ती, जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ऐसे। अब नए नौ किशोर बच्चे हैं, जैसे अचानक प्यार किया और किसी ने उनको धोखा दिया, तो मान लो इसकी बात नहीं कर रहे, लेकिन अचानक जैसे, या फिर कोई ब्लैकमेल कर, या फिर कोई जैसे गेम आदि इतने विचित्र हार जाए, या कोई व्यसन, तो ऐसी परिस्थितियां आती हैं। और आपकी नज़र में तो कोई इनमें दोष नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ तो अंदर दिमाग में चल रहा था। क्योंकि इस तरह से अपने आप को नष्ट करना मतलब ये बहुत बड़ा कोई अंदर बात चल रही थी तभी होता है। जैसे हम आपके सामने हंस रहे हैं, बात कर रहे हैं, लेकिन हमारे अंदर चल रहा है, बात करते हुए प्रश्न उत्तर करते हुए हमारे अंदर चल रहा है, एक डिपार्टमेंट अलग चलता रहता है, सबके चलता रहता है। कोई है जो उस चिंतन डिपार्टमेंट में उसको खाया जा रहा था। भाई आपकी तरफ से कोई विरोध होता, आपकी तरफ से कोई समस्या होती, अगला कोई कदम उन्नति के उठाने के लिए माता पिता को असमर्थ देख करके फिर वो सोचे तो ऐसा, पर वो कोई विधान था। अब आप शांत हो जाइए और प्रसन्न रहिए और नाम जप कीजिए और पुत्री में अनुराग कीजिए और इसकी आगे उन्नति के लिए बढ़िए। तो जो वर मिले उसे पुत्र मान लीजिए, जो इसका वर मिले उसे पुत्र मान लीजिए, और वो इतने दिनों के लिए ही आया था ऐसा भाव मान लीजिए। हम आपके दुख में बिल्कुल सम्मिलित हैं, बिल्कुल हम मतलब सहृदय होकर आपसे बात करें।
कब शुरू करवा दें हम उसकी वो वो श्रीमद् भागवत?
आप आए वो ऐसे जल्दी से जल्दी करवा दो तो उसको ज्यादा लाभ मिलेगा। वो किसी अन्य योनि में जाए उसके पहले अगर उसको ये प्रॉपर्टी मिल जाएगी ना, संपत्ति, तो उसका परम कल्याण हो जाएगा। तो सात दिन लगते हैं।
मंदिर में करवा सकते हैं हम?
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर मन।
मंदिर में करा
हाँ, छवि उसकी रखे बालक की, और संकल्प उसके लिए बुलवा के, उसके नाम का अपने गोत्र का संकल्प बुलवा के। तो ये एक सरकारी डिपार्टमेंट जैसे होता है ना कि आप बैंक में पैसा जमा करें किसी को भी दे सकते हैं, ऐसे ही संकल्प के द्वारा हम जब पुण्य और कुछ साधु महात्मा ब्राह्मणों को भोजन पवा देना उसके बाद, और वो सारा पुण्य उस बालक को दे देना, पक्का उसका कल्याण हो जाएगा, पक्का उसका मंगल हो जाएगा, इसमें कोई संशय नहीं।
श्री जी के चरणों में लग जाए।
समर हाँ, नहीं तो जैसे गलत ढंग से शरीर पूरा हुआ ना तो उसको बहुत कष्ट मिलेगा। हाँ, पानी तक पीने को नहीं दिया जाता प्रेत योनि में। बहुत धुंधकारी जो था ना, वो बहुत परेशान होकर गोकर्ण जिसे कहा था कि मैं प्रेत योनि को, तो आत्महनन गति बहुत निकृष्ट गति। अब बच्चे हैं उनको समझ में आया नहीं, और कोई ऐसी पूर्व की प्रारब्ध की भी हो भी हो सकती है वृत्ति जो उनको इस तरह ले गई, पर उनके कल्याण के लिए आप समर्थ कर दीजिए। हाँ, चौबीस घंटे नाम कीर्तन करवा दीजिए, एक श्रीमद् भागवत करा दीजिए, दस बीस पचास लोगों को भोजन पवा दीजिए, और टोटल सब पुण्य उसको आप संकल्प कर दीजिए, उसके नाम से पक्का मंगल हो जाए, उसमें कोई संशय नहीं। हाँ।